Hi friend, welcome to my channel SK Sonu tech world. देखिए फ्रेंड, कल मैं एक वीडियो बनाया था और आप लोगों को बताया था कि क्या पार्ट वन promoted है या फेल है तो part 3 का परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं या नहीं, क्या पार्ट टू में promoted है या फेल है तो part 3 का परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं, क्या part 3 में नामांकन हो पाएगा कि नहीं अगर पार्ट वन में फेल या promoted है या पार्ट टू में फेल या promoted है तो। तो बहुत सारे छात्रों को इससे कन्फ्यूजन हुआ और वो लोग comment किए कि सर इसके बारे में डिटेल्स में वीडियो बनाइए ताकि हम सभी अच्छे तरीके से समझ सकें। चलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ समझाने वाला हूं ताकि आपको कहीं भी कन्फ्यूजन नहीं होगा। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें और अभी तक आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो जा कर के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहां पर आपको बहुत सारी छोटी बड़ी खबरें दी जाती है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या टेलीग्राम में सर्च कर सकते हैं SK Sonu Tech World. चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू कर लेते हैं। चलिए पहले हम आते हैं कि क्या पार्ट वन में promoted है या फेल है तो part 3 का परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं या नहीं। चलिए मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाता हूं। देखिए फ्रेंड, मैं आपके सामने प्रूफ साबित करने के लिए यहाँ पर जयप्रकाश यूनिवर्सिटी का स्नातक तृतीय खंड अट्ठाईस इक्कीस का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था परीक्षा फॉर्म भरने का, वो लिया हूँ। इससे आपका सारा का सारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि अगर आपका पार्ट वन में फेल या promoted है तो part 3 में नामांकन होगा या नहीं होगा। चलिए पहले इसको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर आप सभी देखेंगे महत्वपूर्ण निर्देश में, यहाँ से आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व होगा। यहाँ पर बताया गया है परीक्षा प्रपत्र के साथ प्रथम द्वितीय खंड परीक्षा के अंक पत्र, प्रवेश पत्र, विश्वविद्यालय पंजीयन प्रमाण पत्र आदि कागजात की छाया प्रति प्राचार्य द्वारा अभिप्रमाणित संलग्न करना अति आवश्यक है। कोई भी छात्र प्रथम खंड में promoted होने पर एक ही सत्र में किसी भी परिस्थिति में तृतीय खंड के परीक्षा में शामिल होने के पात्र नहीं होंगे। तो यहाँ पर आप सभी समझ सकते हैं एक बार फिर से, कोई भी छात्र प्रथम खंड में promoted होने पर एक ही सत्र के किसी भी परिस्थिति में तृतीय खंड के परीक्षा में शामिल होने के पात्र नहीं होंगे। यानी कहने का मतलब है यहाँ पर साफ-साफ कि अगर आप पार्ट वन में promoted है तो आप part 3 का परीक्षा फॉर्म नहीं भर सकते हैं। यहाँ पर आप सभी देख पा रहे हैं ये जो नोटिफिकेशन है जयप्रकाश यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किया गया था। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं दिनांक 11/4/2022 को यह नोटिफिकेशन जारी किया गया था। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि अगर आप पार्ट 1 में promoted हैं या फेल हैं तो आप part 3 का परीक्षा फॉर्म नहीं भर सकते हैं। अगर आप पार्ट 2 में promoted है तो part 3 का परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप पार्ट 2 में फेल हैं तो part 3 का परीक्षा फॉर्म नहीं भर सकते हैं। अगर आप पार्ट 1 में फेल हैं तो पार्ट 2 में आप नहीं जा सकते हैं। promoted होंगे पार्ट 1 में तभी आप पार्ट 2 में भी जा सकते हैं। चलिए मैं अब आपको बताता हूं कि अगर आप पार्ट 1 में promoted है तो part 3 में आपका नामांकन होगा कि नहीं होगा, ये भी आप लाइव प्रूफ के साथ देख लीजिए। यहाँ पर आप सभी देख पा रहे हैं यह जो नोटिफिकेशन है महेंद्र महिला महाविद्यालय गोपालगंज का है, जो कि 18/21 का नोटिफिकेशन जारी किया गया था। आप यहाँ पर देख सकते हैं 25/2/2022 को यह नोटिफिकेशन जारी किया गया था। ये समझाने के लिए मैं आपको यहाँ पर इसको लाया हूँ। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं नामांकन हेतु आवश्यक कागजात निम्नवत है। स्नातक प्रथम खंड एवं द्वितीय खंड का प्रवेश पत्र, अंक पत्र, स्नातक का पंजीयन प्रपत्र, जाति प्रमाण पत्र, नामांकन प्रपत्र। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ नामांकन शुल्क दिया हुआ है, वो सब आप हटाइए। उसके बाद नोट में देखिए, स्नातक प्रथम खंड उत्तीर्ण छात्राओं का ही नामांकन तृतीय खंड में होगा। स्नातक प्रथम खंड उत्तीर्ण छात्राओं का ही नामांकन तृतीय खंड में होगा। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि आपका अगर पार्ट 1 में promoted है तो आपका part 3 में नामांकन नहीं होगा। चलिए एक और प्रूफ के साथ आपको दिखा दे रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं कमला राय महाविद्यालय गोपालगंज का है। यहाँ पर भी आप सभी देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है नोट में पार्ट 1 में पास यानी कि उत्तीर्ण एवं पार्ट 2 में पास promoted उन्हीं छात्राओं का नामांकन होगा। यहाँ पर आप नहीं देख सकते हैं कि पार्ट 1 में अगर promoted है तो आपका part 3 में नामांकन होगा, पार्ट 2 में promoted होगा तो आपको part 3 में नामांकन लिया जाएगा। लेकिन अगर पार्ट 1 में न, लेकिन अगर पार्ट 1 में है तो आपका नामांकन part 3 में नहीं लिया जाएगा, अगर पास है तभी आपका नामांकन लिया जाएगा। तो इस तरह से आप सभी समझ चुके होंगे कि आपका पार्ट 1 और पार्ट 2 का क्या प्रोसेस है। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।